अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब? तो आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही डिलीशियस झींगा और तुरई की मसालेदार सब्ज़ी, जो कि खाने में बहुत ही मज़ेदार है और बनाना बहुत ही आसान है, बिल्कुल झटपट से ये बन जाता है। और आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाने का मन करेगा कि इतनी अच्छी लगती है ये सब्ज़ी। तो चलिए फटाफट से हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर 500 ग्राम तुरई ले ली है, इस तरीके से थोड़ी नरम देखकर हमने ली है। तो इसका पूरा मोटा छिलका नहीं निकालेंगे, बिल्कुल पतला सा छिलका इस तरीके से। उसका जो छिलका होता है अच्छी तरीके से हल्के हाथों से इसको हल्का हल्का सा छील लेंगे और इसको इस तरीके से धोकर अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे, क्योंकि काटने के बाद हम इसको नहीं धोएंगे, इसमें पानी भर जाता है, इसलिए इसको हमने इस तरीके से धोकर इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में इसको काट कर हम रख लेंगे। आप चाहें तो लंबे टुकड़ों में भी इसको काट सकते हैं, जैसे भी आपको लगे उस तरीके से आप इसको काट कर अच्छी तरीके से रख लीजिए। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसको काट ली है। तो एक कढ़ाई में हम तेल गरम करेंगे। तो तीन टेबलस्पून के करीब हमने यहाँ पर तेल ले लिया है। तेल को अच्छे से हम गरम होने देंगे और जब तेल गरम हो जाए तो हम इसमें दो बड़े प्याज स्लाइस किए हुए डाल देंगे। पतले स्लाइस में हमने इसको अच्छी तरीके से काट लिया है और इसको चलाते हुए अच्छी तरीके से इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं प्याज जो है हमारी फ्राई हो चुकी है, थोड़ी सी गोल्डन हो चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं दो बड़े चम्मच अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, जिसको हमने घर पर बनाकर तैयार किया है और इसकी वीडियो भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, आई बटन में एंड स्क्रीन में देख लीजिए। और अदरक, लहसुन और हरी मिर्च के पेस्ट को प्याज के साथ चलाते हुए अच्छी तरीके से भून लें जब तक कि अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। तो ये देखिए चलाते हुए हमने अच्छी तरीके से इसको भून लिया है। अच्छी तरीके से अदरक, लहसुन, हरी मिर्च अच्छी तरीके से भून चुका है। तो अब हम इसमें जो हमने तुरई काट कर रखी थी वो हम इसमें डाल देते हैं। तो देखिए कितनी अच्छी तरीके से बारीक बारीक हमने इसको कट कर ली है और इसमें ढेर सारा पानी होता है। तो इसको चलाते हुए हम अच्छी तरीके से प्याज के साथ ही भून लेते हैं। तो ये देखिए अच्छे तरीके से हमने चलाते हुए भून लिया है, इसमें पानी बिल्कुल भी अभी नहीं है। तो दो मीडियम साइज़ के हमने यहाँ पर टमाटर ले लिए हैं, जिसको इस तरीके से क्यूब में हमने कट कर लिया, इसको हमने डाल दिया है। तो अब एक टीस्पून हम इसमें नमक डाल देते हैं ताकि टमाटर अच्छी तरीके से गल जाए। और इसमें अब हम मसाले डालेंगे। तो आधा टीस्पून हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, एक टीस्पून हम इसमें डाल देते हैं गरम मसाला पाउडर, और एक टीस्पून हम इसमें डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर। आधा टीस्पून हम इसमें डाल देंगे कश्मीरी मिर्च पाउडर, जिससे कि कलर बहुत ही अच्छा लगेगा। दो टीस्पून हम इसमें डाल देते हैं धनिया पाउडर। और इन सारी चीज़ों को चलाते हुए अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। और नमक हमने डाल दिया है ताकि इसमें टमाटर में जो पानी है वो निकल जाएगा और टमाटर अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाएंगे और तुरई में भी जो सारा पानी है वो निकल जाएगा और अच्छी तरीके से ये सॉफ्ट हो जाएगा। तो सारे चीज़ों को चलाते हुए हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे चलाते हुए। मसालों के साथ इसको हम भूनेंगे और जितनी ज़्यादा इसकी भुनाई करेंगे उतना ही ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो चलिए अच्छी तरीके से हमने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। तो अब हम ढक्कन लगाकर इसको पाँच मिनट के लिए पकने देंगे ताकि जो सारा पानी है वो अलग हो जाए। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, तो आप देख सकते हैं पानी इसमें से निकल चुका है और तेल बिल्कुल अलग होने लगा है और तुरई और जो टमाटर हमने इसमें डाला था वो अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हाई फ्लेम पर इसको चलाते हुए अच्छी तरीके से हम भून लेंगे। और यहाँ पर हमने 500 ग्राम यहाँ पर हमने प्रॉन लिया था, यानी कि jhinga लिया था हमने, और इसको हमने धोकर अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया था और इसको हमने थोड़ा सा तेल में फ्राई कर दिया था। तो इसको अब हम इसमें डाल देते हैं और अच्छी तरीके से सारी चीज़ों को चलाते हुए भून लेंगे अच्छी तरीके से। जितना ज़्यादा इसको भूनेंगे उतनी अच्छी ये सब्ज़ी बनेगी। तो इसको लगातार चलाते हुए भूनेंगे। तो ये देखिए तेल बिल्कुल अलग होने लगा है सब्ज़ी में से और हमारी सब्ज़ी भी अच्छी तरीके से बनकर तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती और इसको एक बार अच्छी तरीके से हम फिर से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए अब हम गैस को बंद कर देते हैं। हमारी सब्ज़ी जो है बनकर अच्छी तरीके से तैयार हो चुकी है, jhinga और turai ki sabzi। तो चलिए अब हम इसको सर्व करेंगे। तो ये देखिए jhinga और turai ki sabzi हमने मसालेदार सब्ज़ी जो बनाई है उसको हमने यहाँ पर सर्व किया है और काफ़ी मज़ेदार ये सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये सब्ज़ी हमने यहाँ पर jhinga और turai ki sabzi को यहाँ पर सर्व किया है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं ये jhinga और turai ki masaledar sabzi की रेसिपी आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।